हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का इस नए वीडियो में स्वागत है। आज के हम अपने इस नए वीडियो में हमारा थर्ड RATIO पढ़ने वाले हैं। इस RATIO का नाम है operating profit ratio, राइट। इस बेसिकली ये जो हमारा RATIO है ये डिपेंड करता है हमारा प्रॉफिट और सेल के ऊपर, राइट। कौन सा प्रॉफिट? operating profit. यानी याद होगा जब भी हम रेशियोज पढ़ते तो मैंने बताया था कि किन चीजों के बीच में रिलेशन बताता है। जैसे जीपी RATIO पढ़ा था हम लोगों ने, कहा था जीपी और सेल्स के बीच का रिलेशन बताता है। operating ratio पढ़ा तो हमने उसमें बताया कि भाई ये operating cost और हमारा सेल्स के बीच का रिलेशन बताता है। तो उसी तरह से जो हमारा ये operating profit है, ये operating profit ratio, ये बेसिकली बिजनेस के, यानी जो भी बिजनेस है, जो भी हमारा कंपनी है, उसमें जो भी operating profit होता है उसके बीच का रिलेशन और यानी ऑपरेटिंग टू सेल्स के बीच का रिलेशन, ठीक है, ऑपरेटिंग टू सेल्स के बीच का रिलेशन बताता है। ओके, तो ये हमें पता होना चाहिए कि किसके बीच का रिलेशन बता रहा है। तो अगर हमें ये पता होता है कि ऑपरेटिंग और किसके बीच का रिलेशन बता रहा है, तो उससे आसानी ये होती है कि हमें फॉर्मूला याद करने की टेंशन नहीं रहती है। ओके, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ operating profit and sales relation. Okay, तो अभी इसका फॉर्मूला बनाना चाहिए तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो मैं फॉर्मूला यहाँ पे ही लिखता हूँ, ठीक है। तो फॉर्मूला हो जाएगा कि operating profit ratio is equal to operating profit divided by net sales into 100, right। ये हमारा फॉर्मूला हो जाएगा operating profit का। अब देखो, ये क्लास स्टार्ट करिए, वीडियो स्टार्ट करिए, उससे पहले एक चीज मैं बता दूं आपको कि अगर आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी है तो वीडियोस को जरूर देखें, क्योंकि हम जितने भी रेशियोज पढ़ने वाले हैं हर RATIO में एक चीज खास होती है कि भाई इनका रिलेशन कहीं ना कहीं पीछे वाले के साथ रिलेशन है। पीछे वाले के साथ मतलब क्या कि हमने इसके पहले के वीडियो में हमने operating cost के बारे में डिटेल में स्टडी किया हुआ है, राइट। तो वहां पे अगर हमने डिटेल में स्टडी किया हुआ है तो यहाँ पे इट मे पॉसिबल मैं आपको डायरेक्टली बता दूं। तो अगर मैं डायरेक्टली आपको बता रहा हूँ तो आपको पहले पता होना चाहिए, तो आपको कब पता चलेगा जब आप हमारा पिछला वीडियो देखेंगे तब, ठीक है। अगर नहीं भी देखते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि मैं यहाँ पे भी थोड़ा बहुत तो आइडिया दूंगा ही, बट स्टिल ये मेरा पर्सनल सजेशन है कि आप जरूर देखें ताकि आपको पूरा नॉलेज रहे। ओके, कहते हैं ना वो आधा अधूरा नॉलेज तो पूरे नॉलेज से ज्यादा मतलब कि ना वो नॉलेज हो वो सही, लेकिन आधा अधूरा नॉलेज ज्यादा खतरनाक होता है, ठीक है। Half knowledge is more dangerous, that's why. तो समझते हैं सबसे पहले operating profit. यहाँ पे मैं दो चीज देखी कि एक तो हमें operating profit चाहिए और एक हमें चाहिए नेट सेल। तो नेट सेल का तो हमने बहुत बार फॉर्मूला देखा, तो यहाँ पे मैं साइड में लिख देता हूँ कि नेट सेल हमें कैसे निकालना होता है। तो net sale is equal to हमारा जो भी बिजनेस का सेल होता है, यानी टोटल सेल्स जिसको बोलते हैं, तो यहाँ पे टी सेल लिख देता हूँ। टोटल सेल में से हम क्या करते हैं, सेल्स रिटर्न हम क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं। जैसे ही हम सेल्स रिटर्न माइनस करते हैं हमें क्या मिल जाएगा, नेट सेल मिल जाएगा। लेकिन वो निकालना प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम है हमारा operating profit का। तो हम समझते हैं कि operating profit कैसे निकालते हैं। तो operating profit का जो फॉर्मूला है वो होता है operating profit is equal to sales minus operating cost, right. क्या करते हैं हम, सेल्स माइनस operating cost. अगर याद होगा तो पिछले रेशियो में हमने operating cost का यूज किया था और हमने फॉर्मूला एक बनाया था operating cost divided by net sale into hundred, right. इसका मतलब ये हुआ कि अगर इस फॉर्मूले को ध्यान से देखते हो तो एक चीज ये पता चलेगी कि अगर मैंने पिछले फॉर्मूले में operating cost को लेकर कैलकुलेशन किया था तो जो मेरा आंसर आया था अगर मैं उसे हंड्रेड में से माइनस कर देता हूं तो भी मेरा क्या आ जाएगा, जैसे जो भी हमारा रेशियो आता है ये operating cost का, अगर मैं operating cost को हंड्रेड में से माइनस करता हूं तो जो मेरा आंसर आएगा उसको मैं क्या बोल सकता हूँ, operating profit ratio बोल सकता हूँ, ठीक है। तो ये एक छोटा सा हिंट है चेक करने के लिए कि अगर चेक करना हो कि सही है या नहीं सही है वो तो ये कर सकते हो, या कई बार क्वेश्चन में जब दोनों चीजें आ जाती हैं कैलकुलेट करने के लिए कि find out operating profit and operating ratio, तो ऐसे सिचुएशन में तुम डायरेक्टली ये फाइंड आउट कर सकते हो। यानी कि जब आपका operating ratio होगा, ठीक है, not operating cost, operating ratio अगर आपके पास है तो हंड्रेड में से माइनस कर दोगे तो भी क्या मिल जाएगा, operating profit ratio, ठीक है, क्योंकि ये फॉर्मूला कहीं ना कहीं उसी के ऊपर डिपेंड करता है। तो अभी यहाँ पे समझो कि सेल्स माइनस operating cost होता है फॉर्मूला किसका, operating profit का। तो अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि हमें operating cost फाइंड आउट करना होगा। तो operating cost का मैंने फॉर्मूला बताया था C O G S plus operating expenses, right. और मैंने सी ओ जी एस का जो फॉर्मूला है वो क्या बताया था, opening plus purchase plus purchase expense minus closing, ठीक है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे मैं फॉर्मूलाज को थोड़ा शॉर्ट करता जा रहा हूं, उसका रीजन यही है कि पिछले क्लास में बहुत डिस्कस किया है, दैट्स वाई यहाँ पे मैंने डायरेक्टली लिख दिया कि C O G S is equal to operating plus purchase plus purchase expense minus closing stock, right. अब बात करते हैं ऑपरेटिंग एक्सपेंस की। ये तो हो गया सी ओ जी एस की नॉलेज। अब बात करते हैं कि ऑपरेटिंग एक्सपेंस क्या होता है। तो ऑपरेटिंग एक्सपेंस में हमारे कुछ चीजें इंक्लूड करते हैं, जैसे कि हमें याद रखना है कि ऑफिस एक्सपेंस, ठीक है, ऑफिस एक्सपेंस या हम जिसको कभी-कभी एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस बोलते हैं, एम्प्लॉय रिलेटेड एक्सपेंस होता है, ठीक है, एम्प्लॉय रिलेटेड, तो यहाँ पे पूरा ही लिख देता हूँ, एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस, ठीक है। और क्या हो सकता है, sales and distribution, right, sales and distribution. और क्या हो सकता है हमारा depreciation and return of amount. ये इतनी चीजें हमें बताई गई थी कि भाई ये सारी चीजें कहाँ आती हैं आपका ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में। और हमारे पास अगर सी ओ जी एस है और ऑपरेटिंग एक्सपेंस है तो हम दोनों को ऐड कर देते हैं, हमें क्या मिल जाएगा, operating cost मिल जाएगा। और अगर हमें operating cost मिल गया तो सेल्स में से माइनस कर दो तो हमें क्या मिल जाएगा, operating profit. तो इस, आ, मतलब ये स्क्रीन का फिलहाल आई मीन इसका स्क्रीनशॉट ले लो और इसको नोटबुक में अच्छे से लिख लेना, और ये डब्बा भी खास करके बना लेना क्योंकि यहाँ पे शॉर्टकट मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। एक चीज याद रखना कि ये प्रॉफिट के ऊपर बेस्ड है रेशियो, किसके ऊपर बेस्ड है, प्रॉफिट के ऊपर बेस्ड है। तो ये रेशियो जितना हाई होगा, ठीक है, ये रेशियो जितना हाई होगा उतना अच्छा हमारे लिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जितना हाई उतना अच्छा, क्योंकि प्रॉफिट के ऊपर बेस्ड है ना, तो प्रॉफिट के ऊपर बेस्ड है तो मतलब जितना ज्यादा होगा उतना अच्छा हमारे लिए, तो जितना हाई उतना अच्छा। ओके, ठीक है, तो ये याद रख लेना। अब हम एक काम करते हैं, थोड़ा प्रैक्टिकल क्वेश्चंस देखते हैं तो जिससे हमें क्लियर आइडिया लगेगा। तो यहाँ पे एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन लिखा हुआ है, क्वेश्चन में लिखा हुआ है from the following information of H limited calculate operating profit ratio. क्या कैलकुलेट करना है? Operating profit ratio. अब यहाँ पे हमें क्या क्या दिया हुआ है, सेल्स दिया हुआ है 750, सीओजीएस दिया हुआ है 3 लाख रुपीज एंड ऑपरेटिंग एक्सपेंस दिया 1,50,000। अब देखो हमें फॉर्मूला पता होना चाहिए, अगर फॉर्मूला पता है तो हम आसानी से सॉल्व कर लेंगे। अब देखो इसको मैं दोनों तरीके से सॉल्व करके बताता हूँ। सबसे पहले हम डायरेक्टली सॉल्व करते हैं operating profit को। हम क्या सॉल्व करते हैं? डायरेक्टली operating profit को। इसको ध्यान से देखना, ठीक है। operating profit का फॉर्मूला क्या होता है? Operating profit divided by net sale into 100। Sales तो हमें दिया हुआ है, सेल्स कितना दिया हुआ है? 7,50,000, तो वो तो डायरेक्टली लिख देंगे 7,50,000। लेकिन अभी प्रॉब्लम ये है कि operating profit क्या होगा, तो operating profit का जो फॉर्मूला अभी मैंने बताया क्या होता है, operating profit is equal to sales minus operating cost. मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, ठीक है, लेकिन मैं बोल रहा हूँ तो उसको ध्यान से सुनना। Operating profit is equal to sales minus operating cost. Okay, अब ठीक है, अब सेल्स तो हमारे पास है, सेल्स कितना है 7,50,000। सर operating cost क्या होता है? तो operating cost अगर याद होगा तो इसमें मैंने बताया था दो चीजें आती हैं, एक आता है आपका सीओजीएस और एक आता है आपका ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। क्या आता है आपका ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। तो ध्यान से देखोगे तो ये दोनों चीजें हमारे पास अवेलेबल हैं। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा 7,50,000 माइनस सीओजीएस कितना है, सीओजीएस आपका 3 लाख रुपीस, ठीक है, और ऑपरेटिंग एक्सपेंस कितना 1,50,000, तो इसको मैंने ऐड कर दिया। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 7,50,000 माइनस 3 लाख प्लस 150, तो ये हो जाएगा आपका 4,50,000, राइट। तो 7,50,000 में से 4,50,000 माइनस करोगे तो ये कितना आ जाएगा, 3 लाख रुपीज आ जाएगा। और जैसे ही आपका ये 3 लाख रुपीज आया, आप इसको ऊपर लिख दो, तो 3 lakh divided by 750 multiply by 100। अगर इसको सॉल्व करते हो तो इसको सॉल्व करने पे आपका ये आ जाएगा 3 लाख डिवाइड बाय 750, तो ये आएगा आपका 40%, ठीक है। तो आपका जो operating profit ratio आएगा वो कितना आएगा, 40%। तो यहाँ पे मैं 40% लिख के इसको ब्रैकेट लगा देता हूँ ताकि ये पता चले, थोड़ा सा कलर कर दो ताकि क्लियर दिखे, ठीक है। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। और मैंने कहा था इसको दूसरे तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। दूसरे तरीके का मतलब ये हुआ कि हमें बोला है कैलकुलेट operating profit ratio, तो मैंने एक चीज बताया कि operating profit is equal to 100 minus operating ratio. मैंने क्या बताया, operating profit ratio, चलो पूरा ही लिखता हूँ, operating profit ratio is equal to hundred minus operating ratio. hundred क्यों लिखा मैंने, क्योंकि जो टोटल परसेंटेज है वो 100 होता है, राइट। तो टोटल 100 में से मैं operating ratio का माइनस कर दूंगा तो जो बाकी बचेगा वो प्रॉफिट ही बचेगा। तो अब प्रॉब्लम ये है कि सर operating ratio तो निकालना ही पड़ेगा ना, हाँ भाई कुछ ना कुछ तो निकालना पड़ेगा। तो चलो operating ratio निकालते हैं। तो operating ratio is equal to formula क्या होता है, operating cost, राइट, एक मिनट एक मिनट, हाँ, operating cost divided by net sale into hundred. तो operating cost मैंने यहाँ पे कैलकुलेट किया साढ़े चार लाख रुपए, अगर नहीं किया होता तो भी मुझे पता है फॉर्मूला होता है C O G S plus operating expenses divided by net sale into hundred. तो सी ओ जी एस कितना है, सी ओ जी एस है आपका three lakh rupees, operating expenses one lakh fifty thousand, right, divided by seven lakh fifty thousand into hundred, right. तो three lakh plus one forty, sorry one fifty, तो थ्री लाख प्लस वन फिफ्टी हो जाएगा ये फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो four lakh fifty thousand divided by seven lakh fifty thousand multiply by hundred. तो इसको सॉल्व करोगे तो होएगा four fifty divided by seven fifty, percentage करोगे तो दैट विल बी सिक्सटी परसेंटेज। इसका मतलब ये हुआ जो आपका operating ratio आया वो कितना आया, सिक्सटी परसेंटेज आया। तो मैंने क्या कहा, हंड्रेड में से operating ratio माइनस कर दो, तो हंड्रेड में से अगर मैं सिक्सटी परसेंट माइनस करता हूं तो ये कितना बचेगा, फोर्टी परसेंट, राइट। और अल्टीमेटली हमारा आंसर जो है वो तो आ गया। यहाँ पे भी देखो फोर्टी परसेंट ही आया है और यहाँ पे भी फोर्टी परसेंट आया है। तो सिर्फ ये बताने का सिर्फ इतना मकसद है कि अगर मान लो क्वेश्चन में कभी दोनों चीजें साथ में पूछते हैं कि find out operating ratio plus operating profit ratio, मान लो कभी पूछा, ठीक है, तो हमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं, हम एक कैलकुलेट करके दूसरा अपने आप कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। और वही चीजें यहाँ पे मैंने ब्रैकेट में लिख के बताई है, ठीक है, इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में एक बार थोड़ा सा डिस्कस कर लिया ताकि माइंड में थोड़ा सा आइडिया रहे। ओके, तो आई होप कि ये क्वेश्चन आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। तो एक छोटा सा क्वेश्चन और ऐड किया है मैंने, उसको भी देख लेते हैं। छोटा सा तो नहीं दिख रहा है, है तो काफी बढ़िया दिख रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, बढ़िया है तो उतना ही बढ़िया हम भी हैं, ठीक है। हमें सारी फॉर्मुलाज याद है इसलिए हम कर ही लेंगे। तो यहाँ पे पूछा क्या है, सबसे पहले जो पूछा उसी उससे इसको देखोगे तो from the information of the J company limited given below calculate operating profit ratio. क्या फाइंड आउट करना है, operating profit ratio, यानी सबसे पहले फॉर्मूला लिख लो, operating profit ratio is equal to operating profit, right, operating profit divided by net sale into hundred. अब operating profit कैसे फाइंड आउट करते हैं, यहाँ पे तो मैं लिख देता हूं operating profit is equal to net, ठीक है, कैसे फाइंड आउट करते हैं? Net sales minus operating cost. लेकिन अभी प्रॉब्लम है operating cost फाइंड आउट करना होगा, तो operating cost कैसे फाइंड आउट करते हैं? दो फॉर्मूला उसके लिए है, C O G S plus operating expenses. ठीक है, क्या है? C O G S plus operating expenses. तो सी ओ जी एस एक अलग है और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस अलग है। तो सी ओ जी एस का जो फॉर्मूला होता है वो यहाँ पे मैं साइड में लिख देता हूँ। क्या होता है? Opening plus purchase plus purchase expenses minus closing, ये फॉर्मूला होता है। और ऑपरेटिंग एक्सपेंस में मैंने क्या कहा कि क्या क्या चीजें आती हैं, तो इसमें नॉर्मली जो चीजें आती हैं वो मैंने आपको ऊपर बता दिया है। लेकिन एक काम करते हैं, हम क्वेश्चन भी देखते हैं। ये तो मैंने फॉर्मूला लिख दिया, पर हम क्वेश्चन देखते हैं, उसके अकॉर्डिंग चीजों को इंक्लूड करते हैं। सबसे पहले हम चेक करते हैं कि क्या दिया, ऑपरेटिंग, सॉरी ओपनिंग स्टॉक दिया है। तो ओपनिंग स्टॉक हम यहाँ पे लिख सकते हैं, कितना लिख सकते हैं? सिक्सटी थाउजेंड। सेकंड हमारा है परचेस फाइव लाख, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ परचेस में फाइव लाख। उसके बाद दिया परचेस एक्सपेंस, तो यहाँ पे मैं ऐड कर सकता हूँ ट्वेंटी थाउजेंड। उसके बाद है ऑफिस एक्सपेंस। अब तुम्हें पता है ये जो ऑफिस एक्सपेंस है ये ऑपरेटिंग एक्सपेंस का पार्ट है, तो यहाँ पे मैं नाम लिख देता हूँ ऑफिस एक्सपेंस, कितना है यहाँ पे, तो ये मैं लिख देता हूँ फिफ्टी थाउजेंड। तो फिफ्टी थाउजेंड लिख रहा हूँ, लेकिन बोल रहा हूँ मैं, सॉरी लिख रहा हूँ ट्वेंटी, बोल रहा हूँ फिफ्टी, ये अलग ही तरह का नशा है। ठीक है, तो ऑपरेटिंग एक्सपेंस क्या हो जाएगा आपका फिफ्टी थाउजेंड। उसके बाद इंटरेस्ट पेड, तो मैंने कहा था इंटरेस्ट पेड नहीं आता है। डिविडेंड रिसीव्ड, तो साफ साफ लिख रहा है कि इनकम है, तो इनकम तो वैसे भी नहीं लिखते हैं। डेप्रीशिएशन, तो डेप्रीशिएशन कहाँ आता है आपका, ये भी ऑपरेटिंग एक्सपेंस में है, तो यहाँ पे लिखते हैं डेप्रीशिएशन और अमाउंट कितना है फोर्टी थाउजेंड। ओके, तो ये हो गया आपका नेक्स्ट। उसके बाद लॉस ड्यू टू एक्सीडेंट, तो आपको बताया था मैंने किसी भी तरह का लॉस है, अगर ऐसा लिखा हुआ है loss due to accident, loss due to fire, loss on sale of assets, तो ऐसा किसी भी तरह का लॉस हमें नहीं लिखना होता है, क्योंकि ये हमारा रेगुलर वर्क नहीं है, कभी कभार हो जाता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम उसको ऑपरेटिंग मान के चालू लिख देंगे, राइट। तो ये याद रखना है। उसके बाद हमारा है नेट, नेक्स्ट है सेल्स। तो सेल्स हमें पता है यहाँ पे दो जगह यूज करने वाले हैं, तो एक सेल्स यहाँ पे यूज होने वाला एट लाख रुपीज और एक यहाँ पे डिवाइड में एट लाख यूज होने वाला है। ठीक है, तो जहां जहां मुझे पता चला मैंने फटाफट लिख दिया। बात करते हैं क्लोजिंग स्टॉक का, तो यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक माइनस करते हैं, कितना माइनस करते हैं सेवेंटी थाउजेंड। ओके, तो ये माइनस करके यहाँ पे जो आएगा वो अमाउंट मैं यहाँ पे साइड में लिख दूंगा। उसके बाद नेक्स्ट है सेल्स रिटर्न, तो ओहो सेल्स रिटर्न दिया हुआ है तो मैं डायरेक्टली नहीं लिख सकता बाबूजी, नहीं लिख सकता, तो यहाँ पे मुझे पहले सेल्स रिटर्न फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे लिखूंगा मैं net sale is equal to total sales, ठीक है, total sales minus sales return. अगर सेल्स रिटर्न नहीं दिया होता तब तो मेरा सही था, लेकिन दिया हुआ है तो यहाँ पे मैं लिखूंगा एट लाख माइनस थर्टी थाउजेंड। ठीक है, तो eight lakh minus thirty thousand करोगे तो that will be seven lakh seventy thousand. देखो फिर से यही तो बता रहा हूँ, नशा अलग ही तरह का है ये। तो seven lakh seventy thousand, right. तो ये हो जाएगा आपका seven lakh seventy thousand net sale. तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सेवन लाख सेवेंटी थाउजेंड और यहाँ पे भी लिख देता हूँ मैं सेवन लाख सेवेंटी थाउजेंड, ठीक है। अभी देखो सीओजीएस तो हमें मिल गया sixty plus fifty plus twenty, तो sixty plus five lakh plus five lakh, उसके बाद आपका प्लस ट्वेंटी किया हमने तो आ गया फाइव एटी, उसमें से सेवेंटी माइनस किया तो that will be five lakh ten thousand. तो यहाँ पे आपका आ गया C O G S five lakh ten thousand, right. उसके बाद ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस ऐड किया तो ये टोटल आ गया नाइन्टी थाउजेंड, राइट। कितना आ गया नाइन्टी थाउजेंड। तो five lakh plus ninety thousand, sorry, sorry five lakh ten thousand plus ninety thousand, इन दोनों को ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख के ऐड कर देता हूँ five lakh ten thousand, right, plus ninety thousand, तो ये आपका इक्वल हो जाएगा सिक्स लाख के अकॉर्डिंग, आई मीन सिक्स लाख हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका आया टोटल operating cost सिक्स लाख। तो सेवन लाख सेवेंटी थाउजेंड में से टोटल कॉस्ट मैंने सिक्स लाख माइनस किया तो ये आ जाएगा आपका वन लाख सेवेंटी थाउजेंड। इसका मतलब जो आपका टोटल प्रॉफिट आ गया, सॉरी operating profit आ गया, वो कितना आ गया वन लाख सेवेंटी थाउजेंड। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा one lakh seventy thousand divided by seven lakh seventy thousand, तो वन लाख सेवेंटी थाउजेंड, ठीक है, one lakh seventy thousand divided by seven lakh seventy thousand, तो ये आपका आएगा twenty two point zero eight percentage. कितना आएगा, ठीक है, कितना आ जाएगा ये twenty two point zero eight percentage, okay. तो ये परसेंटेज में लिखा क्योंकि मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड किया। तो ये रहा आपका पूरा कैलकुलेशन एक ही स्लाइड में, without any problem, without any tension, बहुत आसानी से हो गया। तो इस चीज को याद रखना कि जो जो हमारे आंसर्स होते हैं उनको थोड़ा अच्छे से ब्रैकेट लगा दोगे ना तो जो एग्जामिनर होगा उसकी डायरेक्टली नजर वहीं पे जाएगी। देखो जैसे अगर तुमने ध्यान दिया होगा तो मैंने हर जगह ब्रैकेट लगाया है, मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, मैं इनकी बात कर रहा हूँ। एक दो तीन चार पांच छह, कितना क्लियरली दिख रहा है, ओके। तो ये इससे तुम्हारा फायदा होगा। प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा रखो। एग्जाम में हमारी सबसे बड़ी गलती होती है, हमें आता सब कुछ है बट हमारा माइनर प्रेजेंटेशन, हम क्या सोचते हैं क्या फर्क पड़ता है, राइट, क्या फर्क पड़ता है, लेकिन फर्क बहुत पड़ जाता है क्योंकि जो एग्जामिनर, जो चेकर होता है ना, वो भी इंसान है, वो भी सोचता है कि सारी चीजें आसानी से हो जाए तो अच्छा रहता। तो आसानी से कब होगी, जब ये सारी चीजें दिख रही है मुझे सामने ना, तो मैं यहीं पे सब टिक मार दूंगा, क्योंकि अब ऐसा तो है नहीं यहाँ लिखोगे कुछ और यहाँ कुछ और हो जाएगा, इतना तो भाई कॉमन सेंस है, राइट। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं, याद रखोगे, समझोगे, ठीक है, तो आपको बहुत मजा आएगा आगे पढ़ने में, ठीक है। तो अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर नहीं किया है तो, वीडियो को लाइक करें, डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन जो भी करे करें, ओके। और फीडबैक जरूर दे, फीडबैक देने से मुझे एक चीज हो जाएगा कि हाँ आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। और जिन लोगों के चैनल, जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है, फ्रेंड्स के साथ शेयर करते हैं और फीडबैक देते हैं, उन सभी को बहुत बहुत थैंक यू, राइट। और ऐसा मुस्कुराता हुआ चेहरा हमेशा रहे तुम लोग का, और इसी तरह से पढ़ते रहो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और आगे बढ़ते रहो। ये थोड़ा ज्यादा हो गया, ठीक है, ये ढंग का है थोड़ा, हाँ इसको इग्नोर करते हैं क्योंकि ये मिस्टर बीन लग रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, आगे पढ़ते रहो, आई मीन पढ़ते रहो और आगे बढ़ते रहो। मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much to all of you, have a good day.